Hello friends, welcome back to my channel. मैं प्रीति। फ्रेंड्स, आज बात करेंगे अपराजिता के बेल के बारे में। इस बेल को आप कौन सा फर्टिलाइज़र दे सकते हैं और इसकी कैसे वाटरिंग कर सकते हैं, और इस बेल को आप बेल की तरह चढ़ा सकते हैं, चाहे तो आप छोटा सा इसका बोनसाई भी बना सकते हैं। फ्रेंड्स, <clears throat> ये मेरे पास मेरी अपराजिता की बेल जो है, कुछ दिन पहले मैंने इस बेल के सारे फूल झड़ गए थे तो मैंने इसको किनारे कर दिया था और ये हल्का सा सूख भी गई थी। पर इसके अंदर फ्रेंड्स मैं रेगुलर पानी देती रही, जो मैंने आपको वीडियो में शेयर भी करा था एक में कि यह बेल जो मेरी थी बिल्कुल पूरी तरीके से ख़राब हो गई थी, सिर्फ इसका ये तना बचा था जिसको मैंने हल्का सा यहाँ से बीच बीच में कट कर दिया था। ये देखिए इस तरीके से मैंने इसको कट कर दिया था और नीचे की तरफ मैंने इसको ऐसे ही छोड़ दिया था। ये देखिए तो इसकी नई नई ब्रांचेस ये निकल के आई हैं। फ्रेंड्स, ये एक ऐसी बेल है, चाहे तो आप इसको धागे से बांधकर अपने बगीचे में इसको आप बेल की तरह कर सकते हैं और चाहे तो इसको आप बोनसाई बना सकते हैं, जैसे मैंने ये बनाया हुआ है। ये देखिए, ये अपराजिता का नीला फूल है। आप देख ही सकते हो कितना खूबसूरत ये फूल मेरा निकला हुआ है, बिल्कुल गुलाब की तरह। क्योंकि अपराजिता का फूल एक ऐसा फूल होता है जो कई तरीके से खिलता है, कई बार अलग तरीके से निकलता है पत्ती की तरह और कई बार और अलग तरीके से। आज देखिए मेरे यहाँ ये बिल्कुल गुलाब की तरह निकला हुआ है ये अपराजिता का फूल। और फ्रेंड्स, इसमें कई कलर आते हैं अपराजिता में, पर्पल, पिंक, वाइट और और भी कई कलर आते हैं। मेरे पास इसके ये दो कलर है, एक ये कलर है नीला और एक मेरे पास है ये वाइट कलर। इसका भी आप देख लीजिए कैसे फूल निकले हैं, बहुत ही खूबसूरत फूल निकले हुए हैं इस तरीके से, ये देखिए। और फ्रेंड्स, अगर आप को अपने ये बेल में या बोनसाई जो भी आप बनाना चाहते हैं, ज़्यादा फूल पाना चाहते हैं, तो जब फूल निकल जाए तो आप उस जगह से इसको सूख जाए तो कट कर दीजिए ऐसे, नहीं तो ये फलियां बनाने लग जाएगा। मटर के जैसे फलियां होती हैं ऐसी फलियां बनाता है ये। इसको आप साथ साथ में कट कर दीजिए, वरना ये सारा जो सीड्स बनाने में अपनी ताकत लगा देगा ये प्लांट। अब मैं आप लोगों के साथ अपने एक प्लांट में दिखाती हूँ कि उसमें कैसे फलियाँ बनी हुई हैं इसके अंदर। ये देखिए फ्रेंड्स, ये स्टैंड के पीछे की तरफ प्लांट पड़ा हुआ था, तो इसमें ये देखिए कैसे फलियाँ बन गई हैं। ये देखिए मटर के जैसी फलियाँ होती हैं वैसे ही ये फलियाँ बन गई हैं। और ये देखिए एक फली ये पक गई है, इसको मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ, इसके अंदर से सीड्स निकलेंगे। ये देखिए, ये देखिए इसके अंदर ऐसे अपराजिता के सीड्स बन जाते हैं, जिससे ये जहाँ भी गिरते हैं वहाँ ये आपके प्लांट निकल आएंगे। ये देखिए मैं सीड्स भी इसके अंदर ही डाल दूँगी, फिर किसी डिब्बी वगैरह में इसको डाल के रख दूँगी। फ्रेंड्स, अपराजिता की बेल को आप कभी भी ज़्यादा गुड़ाई ना कीजिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा गुड़ाई करने से यह बेल सूख जाती है, क्योंकि इसकी जड़ें जो हैं बहुत पतली पतली सी होती हैं। तो इसको आप ज़्यादा गुड़ाई कभी मत कीजिए। आप हाथ से इसकी मिट्टी को, जैसे इसके अंदर घास वगैरह निकल आती है तो हाथ से इसकी मिट्टी को आप थोड़ा सा पानी देने के बाद गुड़ाई की तरह कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, बात करें इसकी वाटरिंग की, अपराजिता की बेल को पूरा आप मिट्टी को गीला रखें, क्योंकि इस बेल को पानी की ज़रूरत पड़ती है। बेल वाले सारे प्लांट को पानी की ज़रूरत अक्सर पड़ती है, और अगर इसमें पानी की कमी रहेगी तो फ्रेंड्स यह बेल के जो पत्ते हैं वो पीले पड़ने शुरू हो जाएंगे। आप देखिए मेरे इस प्लांट में बिल्कुल भी कोई भी पीला पत्ता नहीं है, और ये देखिए लश ग्रीन करके पत्ते हुए हुए हैं, क्योंकि ये जब थोड़ी सी ख़राब हो गई थी, बिल्कुल समझ लीजिए कि ये मर गई थी, तो मैंने इसको किनारे करा था, तब भी ये फूल बहुत देती है। अब तो खैर इसके अंदर बहुत सारे फूल खिल रहे हैं। ये देखिए कलियां ही कलियां इसके अंदर बनी हुई हैं। अभी मैं इसके अंदर सीड्स बनने नहीं दूंगी, जब सीड्स की ज़रूरत रहेगी तो मैं फूल के छोड़ दूंगी, तो उसके नीचे से फिर फलियां बनेंगी। अब बात करें फर्टिलाइज़र की, मैंने इसको कौन सा ऐसा फर्टिलाइज़र दिया था जिससे मेरे प्लांट के ऊपर ऐसे अपराजिता के फूल आए हैं। फ्रेंड्स, क्योंकि मैं इस टाइम इसको फर्टिलाइज़र नहीं दे सकती हूँ, मैंने इसको पंद्रह दिन पहले ही फर्टिलाइज़र दिया है। अब मैं आपको बताती हूँ कि उस फर्टिलाइज़र को आप अपने अपराजिता की बेल को बहुत ही आसानी से दे सकते हैं। फ्रेंड्स, मेरे पास वर्मी कंपोस्ट रखी हुई है, तो मैंने इसके अंदर दो मुट्ठी वर्मी कंपोस्ट डाल डालती रहती हूँ हर पंद्रह से बीस दिन के अंदर। अगर फ्रेंड्स आपके पास वर्मी कंपोस्ट है तो ठीक है, नहीं तो आपके पास अगर पुरानी गोबर की खाद पड़ी हुई है तो आप अपने प्लांट में दे सकते हैं। इसके लिए Best Fertilizer है। अगर आप उसको पानी में घोलकर दे देंगे तो और अच्छा रहेगा। और इसके अंदर आप आधी चम्मच के करीब एप्सम सॉल्ट भी डाल दीजिए। एप्सम सॉल्ट डालने से इसकी पत्तियों का एक तो कलर बहुत अच्छा आएगा और फूल भी आपके बहुत इसी तरीके से बड़े-बड़े निकलेंगे, जैसे मेरे यहाँ अपराजिता की बेल में फूल निकले हुए हैं। ये इस टाइम बिल्कुल गुलाब का फूल लग रहा है। और ये वाइट वाली अपराजिता में भी मैंने बिल्कुल यही फर्टिलाइज़र दिया था जो मैंने अपने इस नीले वाली बेल को दिया था। दोनों में फूल बहुत ही प्यारे निकल रहे हैं। अब ये मेरे बेलों में नवंबर से लेकर जनवरी तक इसके अंदर फूल ऐसे ही खिलते रहेंगे, जो हमेशा हर बार खिलते रहते हैं। ये देखिए, मैं आपको नज़दीक से दिखाती हूँ, बहुत ही खूबसूरत फूल निकला हुआ है ये वाला। आपको ये मेरी वीडियो अपराजिता के ऊपर कैसी लगी कमेंट करके बताइएगा। और फ्रेंड्स मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you friend, bye bye, happy gardening.